जो लोग संक्रमित होने के पश्चात पूर्णतः उपचारित होकर डिस्चार्ज किए जा चुके हैं, उनकी संख्या अब बढ़कर पैंतीस हजार आठ सौ तीन हो गई है। कोरोना वायरस से संक्रमित व्यक्तियों में से कुल एक हजार दो सौ अंठानवे लोगों की अभी तक मृत्यु हुई है। आइसोलेशन वार्ड्स में इस समय इक्कीस हजार अठारह लोगों को रखकर उनका इलाज करवाया जा रहा है और चार हजार चार सौ इकतालीस लोग फैसिलिटी क्वारंटाइन में लाए गए हैं, जहां उनका सैंपल लेकर के उनके सैंपल की जांच करवाई जाती है। जांच के पश्चात यदि संक्रमण पाया जाएगा तो उन्हें उपयुक्त स्तर के कोविड हॉस्पिटल में रखकर L one, L two, L three में से वहां फिर चिकित्सा करवाई जाएगी। कल प्रदेश में चौवन हजार आठ सौ संतानवे सैंपल्स की जांच की गई और इस प्रकार अब तक प्रदेश में सोलह लाख चौवन हजार छः सौ इक्यावन सैंपल्स की जांच की जा चुकी है। चौवन हजार आठ सौ संतानवे का नंबर ये अपने आप में एक नया बेंचमार्क था और हमारी लगातार कोशिश है कि हम टेस्टिंग की प्रक्रिया को हम तेज रखें और उसी क्रम में जनपदों में ये निर्देश दिए गए हैं कि हर जनपद में स्टैटिक बूथ बनाए जाएंगे, जहां की लोग जिन्हें भी अपने में कोई लक्षण नजर आए और वो अपनी इच्छानुसार जाकर के भी अपनी जांच करवा सकेंगे। वहां एंटीजन टेस्ट भी उपलब्ध होगा। अगर उनके में कोई लक्षण देखा जाएगा, लक्षणात्मक होंगे तो एंटीजन से, और नहीं तो फिर उनके सैंपल ले लिया जाएगा और सैंपल की जांच फिर आरटीपीसीआर से करवाई जाएगी। तो सैंपलिंग को निरंतर तेज करने, उसकी गति को बढ़ाने, संख्या को बढ़ाने में हमारा पूरा ध्यान इस समय लगा हुआ है, ताकि अधिक से अधिक लोगों को जो संक्रमित हो रहे हों उनको जल्द से जल्द उनका, उनकी पहचान कर ली जाए, उनका चिन्हांकन कर लिया जाए, उनके इलाज की व्यवस्था अतिशीघ्र शुरू कर दी जाए, ताकि वो उपचारित होकर जल्द ही अपने घर स्वस्थ होकर के लौट सके। पूल टेस्टिंग के अंतर्गत पाँच-पाँच सैंपल के कल दो हज़ार सात सौ साठ पूल लगाए गए थे, जिनमें पाँच सौ छियासठ में पॉजिटिविटी देखी गई और दस-दस सैंपल के दो सौ इकतालीस पूल लगाए गए और इनमें उनतीस में पॉजिटिविटी देखी गई। आरोग्य सेतु ऐप का हम निरंतर उपयोग कर रहे हैं और अब तक जिन लोगों को अलर्ट जनरेट हुए इस ऐप से, उनमें से तीन लाख सड़सठ हजार सात सौ चालीस लोगों को हमारे कॉल सेंटर से अथवा सीएम हेल्पलाइन के कॉल सेंटर से कॉल किया जा चुका है। उन्हें सावधान किया जा चुका है कि आप किसी न किसी संक्रमित व्यक्ति के नज़दीक आए हैं, उसके संपर्क में आए हैं, अपना आप ध्यान रखिए। प्रदेश में पचपन हजार से अधिक कोविड हेल्प डेस्क स्थापित किए जा चुके हैं। विभिन्न विभागों के द्वारा जहां भी लोगों का आवागमन है, जहां भी कार्यालय में ज़्यादा लोग आते हैं, या फिर जो निजी प्रतिष्ठान हैं, जो उद्यम हैं, जो उद्योग हैं, वहाँ भी जहाँ भी लोग काम करते हैं, ज़्यादा लोग श्रमिक काम करते हैं, उन सभी जगहों पर निरंतर कोविड हेल्प डेस्क की स्थापना की जा रही है और अब तक पचपन हजार से अधिक कोविड हेल्प डेस्क की स्थापना प्रदेश में की जा चुकी है। हर एक कोविड हेल्प डेस्क पर एक इंफ्रारेड थर्मामीटर, एक पल्स ऑक्सीमीटर और सैनिटाइजर की व्यवस्था रहती है, जिससे कि उस कार्यालय में या उस प्रतिष्ठान में आने वाले लोगों की प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग, प्रारंभिक जांच उनकी वहीं पर हो सके। अगर उनमें कोई ऑक्सीजन की कमी के लक्षण मिले, उनमें कोई ज्वर मिले, तापमान मिले, तो उनकी तत्काल पहचान करके उनके फिर सैंपल लेने की कार्रवाई आगे की जा सके। इसके लिए पूरे प्रदेश में इसका एक नेटवर्क तैयार किया गया है।